Assalam-o-alaikum, मैं हूँ सहर और आप देख रहे हैं kashmirifood। आज मैं आपको सहरी स्पेशल में घर पर dahi jamane का मेथड बताऊंगी। आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त dahi जमा है, बिल्कुल भी पानी नहीं हुआ और इसके ऊपर मलाई भी आई है। तो मेरी वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलें अपना dahi बनाना स्टार्ट करते हैं। Dahi जमाने के लिए मैंने एक किलो दूध ले लिया था जो पहले से बॉयल्ड दूध था, और इसको मज़ीद मैंने उबाल आने के बाद मज़ीद तीन से चार मिनट के लिए पकाया था। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से पक रहा है। अब मैं इसका फ्लेम ऑफ करूँगी और एक मिट्टी के बर्तन में इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ। गरम गरम दूध को मैंने एक मिट्टी के बर्तन में निकाल दिया है और अब मैंने इसको इस तरीके से झाग लगाना है। और याद रहे, आपको अंदाज़ा होगा ही कि बाज़ार में भी ज़्यादातर मिट्टी के ही बर्तन में dahi को जमाया जाता है। और इस तरीके से हम झाग लगाएंगे तकरीबन फाइव मिनट्स के लिए, जब तक कि दूध हमारा बिल्कुल ठंडा हो जाए। बिल्कुल दूध को ठंडा कर लेना है हमने। इस तरीके से झाग लगाने के बाद अब दूध हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी झाग इसमें लग चुकी है। और अब इसमें मैं ऐड करूंगी dahi। आपको पता होना चाहिए कि गरम दूध में हमने dahi ऐड नहीं करना। अब हाफ़ कप मैंने dahi ले लिया था, इसको मैंने तीन से चार जगह पे डाल दिया। Dahi भी हमारा अच्छा होना चाहिए जो हम dahi बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब ये कवर करके रख दूंगी मैं तकरीबन छः से आठ घंटों के लिए। तकरीबन आठ घंटे के बाद अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा सा जम चुका है। याद रहे इस बर्तन को मैंने बिल्कुल भी इस जगह से हिलाया नहीं है, ये जिस जगह मैंने रखा था उसी जगह रखे रहना है। अगर हम हिलाएंगे तो dahi सही नहीं बनेगा। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि dahi कितना अच्छे से जमा है। एक चम्मच से मैं निकाल रही हूँ, आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त जमा है हमारा dahi। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सहरी में बनाइएगा, सहरी में बहुत इस्तेमाल किया जाता है। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।